आप अपनी chart analysis को strong करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel को join कर सकते हैं क्योंकि market arts के दुरान जो कुछ भी बनता वो सब कुछ हम आपको यहां पर update कर देते हैं आप यहां देख सकते हैं कि morning में हमने आपको nifty के nifty mid cap के bank nifty और fin nifty के important levels हमने आपको यहां पर send कर दिये थे और daily time frame क chart भी हमने आपको यहां पर अपने बता दिये थे then bank nifty में हमने आपको evening star candlestick pattern बताया था और fin nifty में भी evening star candlestick pattern बताया था और आप देख सकते हैं कि जब उनका low break हुआ then 150 point यहां से downside थी और fin nifty भी हमारी 100 point यहां से downside थी उसी के basis पर हमने भी यहां पर trade ली थी आप देख सकत हैं कि यहां पर morning star candlestick pattern का high break होने पर 100 point थी fin nifty में भी हमारा same यही pattern था और रूसी के basis पर हमने आपको एक call position दी थी 345 पर और आप देख सकते हैं कि उसने आपर almost यहां पर 100 point का jackpot यहां पर profit दिया था free telegram में हमने अपने यह trade दी और जो morning star का pattern बताया था उसके बाद यहां स upside यहां पर गई थी there fin nifty में हमने आपको hanging man pattern बताया था bank nifty में भी हमने आपको evening star candlestick pattern बताया था और आप देख सकते हैं कि जब उस hanging man candlestick pattern का यहां से low break हुआ था fin nifty में हमारी कितनी जादा यहां से downside market थी और उसी के basis पर again हमने अपने यहां पर trade लेकर चले थे put position आप सकते हैं यहां से अगर upside market गई तो काफी अच्छा move आएगा अगर downside भी आई तो काफी ज़्यादा यहां से selling आ सकती है तो fin nifty में हमने आपको again long lag doji pattern बताया था और उसका pattern का break होने के बाद again यहां से upside थी then bank nifty में और fin nifty में हमने आपको again double top pattern बताया था और आप देख सकते ह कि fin nifty में target हमारा अचीव हुआ था bank nifty भी हमारे यहां से 200 point यहां से downside थी पर उसी के basis पर हमने भी यहां पर trade ली थी आप देख सकते हैं कि उसने 98 से यहां पर 140 का high लगा था इससे भी upside हमारी गई थी यहां पर हमारे target अचीव हुआ था तो bank nifty में जो m pattern का था target हमारे 200 point यह यहां से downside थी और फिर निफ्टी हमारी downside 90 point थी यानि आप देख सकते हैं कि जो कुछ भी मार किटार्स के दुरान बना था वह सब कुछ हमने आपको update किया तर वह सब यहां पर follow भी हमारे chart हुए थे तो आप भी हमारे telegram channel को join कर सकते हैं जिसका link हमने आपको description में दिया हुआ है तो चलिए फिर अब यह देखते हैं कि आप मिड कैप में कैसे trade करके चलेंगे मंडे को आपके लिए कौन से important levels रहेंगे जो रजिस्ट्रेंस और सुपोर्ड का काम करेंगे वाइस वेलकम बैक तो माई YouTube चैनल ट्रेडिंग विद प्रियांका कश्यप तो चलिए फिर अब शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आम मिड कैप में कैसे trade करके यहां पर चलेंगे तो सबसे पहले अगर आप यहां पर देखें तो हमारा यह वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट है और इस चार्ट पर हमारा यह ट्राइंगल पैटर्न की हमारी formation हो रही है तो अगर मार्किट यह जो अपर ट्रेंड लाइन है यह आपके लिए resistance का काम करेगी और यह जो डाउन ट्रेंड लाइन है यह आपके लिए support का काम कर रही है आप देख सकते हैं कि पहले भी मार्किट ने इसी ट्रेंड लाइन का सुपोर्ट लेकर यहां से upside गई थी और आज भी मार्केट ने अल्मूस्ट इसी ट्राइंगल का यहां से अभी support लिया हुआ है अभी हमारी थोड़ी मार्केट के close होने में time है बट मार्केट ने इस trend line का यहां पर support लिया है आज भी तो अगर मंडे को market यहां पर gap flat open होती है और flat open होने के साथ इस triangle pattern का यानि इस down trend line का यहां से break करती है तो देन यहां से mid cap में आपको काफी ज़्यादा selling यहां पर नजर आएगी और आपके लिए जो force support हमारा यहां पर निकल कर आएगा वो 8960 कर रहेगा और जो next support आपके लिए रहेगा वो 8880 कर रहेगा यह आपके लिए mid cap के हमारे next support निकल कर आ रहे हैं इस one day time frame के basis पर लेकिन अगर market यहां पर gap down ही open हो जाती है और gap down open होने के बाद again इस trend line का retest करती है तो then आपको फिर से यहां पर put position ही बना कर चलनी है क्योंकि यह आपके लिए फिर एक price action यहां पर हमारा बनेगा जो कि आपके लिए safe entry होगी then आप से यहीं पर ही अगर कोई bearish pattern हमा बनता है तो आपको फिर से यहीं से ही put position को बना कर चलना है लेकिन अगर यहां पर flat open हो जाती है और flat open होने के साथ इसी का ही यहां से support ले लेती है या आज के high को break कर देती है तो आपको यहां से definitely call position को बना कर चलना है और आपका जो next target रहेगा वो 9,160 का रहेगा I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आप इस triangle pattern के basis पर कैसे Monday को trade लेकर चलेंगे तो चलिए फिर अब यह देखते हैं कि हम यहां पर हमारा weekly time frame पर क्या बना है तो weekly time frame पर भी हमने आपको last week यहां पर बताया था कि यह हमारी dragonfly dozy pattern बना है जब तक market इसके बीच में रहेगी तब तक market हमारी यहां पर इसी तरीके से consolidate रहीगी जब इसका high break होगा दैन आपको एक अच्छा move यहां से upside और downside यहां पर आपको नजर आएगा तो इस week की भी हमारी जो candle बनी है वो bearish ही candle बनी है तो अगर अब हम यहां पर four hard के time frame पर जाकर देखे तो four hard के time frame पर भी आप यहां पर देख सकते हैं कि जो mid cap nifty है वो हमारी downtrend में यहां पर trade कर रही है जब तक यह अपनी previous candle का यानि इस candle का या फिर इस candle का high break नहीं कर देती है तब तक यह हमारा downtrend चल रहा है यह हमारा finish नहीं होगा यह आपको downtrend यहां पर one day के time frame पर अच्छे से नजर आएगा आप देख स करते हैं कि जो यह सभी candles हमारी है यह downtrend में ही है तो जब तक इसका previous candle का यानि इस candle का high break नहीं हो जाता है तब तक आपको यहां से market में अच्छा move यहां पर mid cap में नजर नहीं आएगा तो चलिए फिर अब इसके important levels देख लेते हैं कि आपके लिए क्या निकल कर आएंगे और हम देखेंगे कि आपका jackpot setup हमारा यहां पर क्या बनेगा तो आपके लिए जो सबसे पहले important resistance निकल कर आएगा वो 9098 कर रहेगा then 9128 कर रहेगा then 9167 कर रहेगा और 9192 कर रहेगा यह आपके लिए important यहां पर resistance निकल कर आएंगे अगर हम यहां पर अपने support की बात करें तो आ 9039 कर रहेगा जो कि आज की market का यहां पर market ने यहां पर बहुत बार support लिया है तो उसके बाद जो हमारे लिए support रहेगा वो 8990 कर रहेगा but then 8930 कर रहेगा यह आपके लिए important यहां पर support निकल कर आ रहे हैं अगर option chain के data की बात करें तो आपके लिए जो सबसे जादा strong हमारे लि जिस 10 से वो रहेगा 9150 यानि जो यह range हमारी है यह आपके लिए सबसे जादा यहां पर market में important range रहेगी अब बात करते हैं कि आपको यहां पर trade कैसे लेकर चलना है तो अगर यहां पर market आपको flat open नजर आती है यानि अगर यहां पर flat open नजर आती है इस zone में हमारे तो आपको जिस भी side इस range का break मिलेगा देन आपको यहां से call position और अपनी यहां से downside अगर break मिलेगा तो put position बना कर चलनी है तो अपन हो जाती है और इस range में यही पर market consolidate करती है तो देन आपको market में फिर कोई trade यहां पर नहीं मिलेगी क्योंकि यहां से आपको थोड़ा सही market में यहां पर 50 point यहां से downside और 50 point यहां से upside के आपके लिए target आपके निकल कर आएंगे अगर market वही slow movement market कर रहा तो यहां पर हमारी कोई भी jackpot हमारा setup यहां पर नहीं बनेगा हां लेकिन अगर market ने यहां पर इस range को morning में ही break कर दिये तो देन आपको एक fast move यहां से downside put position में मिलेगा और देन वो जो हमारे target को लेकर आएगा वो हमारे यहां पर सबसे जादा 8,880 तक यहां पर आपको market downside नजर आएगी लेकिन अगर आपको market यहां पर gap up open नजर आ जाती है तो आपको morning में ही यहां से अपनी put position को बना कर चलना है क्योंकि आपके लिए सबसे जादा फिर strong resistance का का काम करेगा क्योंकि जो हमारे resistance है वो हमारे यहां पर strong है और जो हमारे support है वो थोड़े यहां पर weak हैं तो अगर यहां पर market थोड़ी भी gap up आपको मिलती है तो यहीं से आपको अपनी put position को morning में ही बना कर चलना है तो आपको यहां से morning में ही jackpot आपका setup बन जाएगा लेकिन अगर market यहां पर आपको flat open node नजर आती है तो 9 node से लेकर 12 o clock के बाद यानि 12 से लेकर 1 o clock के बीच में आपको अपना यहां पर jackpot आपको trade बनानी है तो आपको यहां से एक fast move up side और down side यहां पर आपका बनेगा अगर यहां पर market flat open रहती है 9 से लेकर 12 o clock के बीच में तो आपको 50 point का upside target मिलेगा और 50 point का आपको downside target मिलेगा I hope आपको video अच्छी लगी हो, informative लगी हो तो please subscribe my youtube channel क्योंकि हम अपने telegram channel पर भी आपको यह सब कुछ update कर ही देंगे तो आप हमार telegram channel को भी join कर सकते हैं जिसका link अपने आपको description में दिया हुआ है, thank you